हेलो फ्रेंड्स, ये है हमारी गणेश चतुर्थी के लिए स्पेशल, बप्पा के लिए special bounty chocolate modak. Shining आप देख रहे हैं ना, कितनी अच्छी शाइनिंग आई है इनकी। तो मैं आज आपको टिप्स और ट्रिक्स के साथ इनको बनाना बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक गिलास दूध ले लिया है, एक कप मैंने मिल्क पाउडर ले लिया है। कप की साइज़ आप देख सकते हैं कटोरी की। तो इसको हम पहले दूध में मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसको मिक्सी जार में डाल के मिक्स कर लें, जिससे इसमें कोई लम्स नहीं रहेंगे। और इसमें मैं हाफ कटोरी चीनी डाल रही हूँ उसी कटोरी के नाप से। अब इन सबको पहले मिक्स कर लेंगे। अब मैंने पैन ले लिया है और बिल्कुल लो फ्लेम पे हम पैन में इसको भुनेंगे। तो पहले हम इसमें एक टेबल स्पून घी डाल लेते हैं। अब हम इसमें हमारा तैयार किया हुआ बैटर डाल लेंगे। छोटे छोटे लम्स होंगे ना फ्रेंड्स, तो वो तो गर्म होने पे खुद ब खुद मेल्ट हो जाएंगे, लेकिन अगर ज़्यादा हो तो आप इसको एक बार मिक्सी जार में चला लें। और बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें इसे चलाते हुए भूनना है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी recipe पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके भी बताएं आप कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हैं। और अगर आपको स्पेशल recipe देखना चाहते हैं तो वो भी बताएं कमेंट करके, मैं ज़रूर कोशिश करूंगी बनाने की। तो बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसको चलाते हुए भुनेंगे। ये देखिए कुछ ही मिनटों में ये गाढ़ा हो गया है। बस इसको चलाते रहें फ्रेंड्स, वरना ये नीचे लग जाएगा और इसका स्वाद बिगड़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये हमारा इंस्टेंट कंडेंस मिल्क बनके तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसे कांच के एयर टाइट जार में डाल के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। ये सात दिन तक इसको कुछ नहीं बिगड़ेगा। और जब आपको जिस मिठाई में यूज़ करना हो तब यूज़ कर लें और ठंडा करके डालें इसको जार में। चूँकि मैं तो इससे चॉकलेट बना रही हूँ तो मैंने सेम कटोरी के नाप से एक कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट ले लिया है। इसको हम इसमें मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और लगातार चलाते रहेंगे। इस बात का विशेष ध्यान रखें फ्रेंड्स। और इसको तब तक भुनेंगे जब तक कि ये डो फॉर्म में नहीं आ जाता। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, ये कुछ ही मिनटों में डो फॉर्म में आ गया है। तो बस अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने रख देंगे। अब ये देखिए ठंडा हो गया है। मैंने ये मोदक का मोल्ड ले लिया है। इसमें हम इसको अच्छे से फिल कर लेंगे। दबा दबा के अच्छे से प्रेस करके फिल करें फ्रेंड्स।
वरना इनमें गैप रह जाएगा और ये बिखर जाएंगे। तो ये देखिए, ये कितना सुंदर हमारा मोदक बनके तैयार हुआ है। ऐसे ही बाकी के भी बना लेंगे। अब मैंने ये डार्क चॉकलेट का एक स्लैब ले लिया है, जिसे मैंने डबल बॉयलर मेथड से मेल्ट कर लिया था और रूम टेम्परेचर पे लेके आ गई हूँ पहले मैं इसे। और अब हम सारे मोदक को इस चॉकलेट से कोट कर लेंगे। मैं दो तरीके के मेथड बता रही हूँ, आप दोनों में से किसी भी तरीके से इसको कोट कर सकते हैं। ये देखिए दूसरा तरीका। और अब हम इन्हें सारा कोट करके पहले रूम टेम्परेचर पे ही इसको हल्का सेट होने देंगे चॉकलेट को, और फिर हम इसे फ्रिज में सेट होने के लिए रखेंगे। तो ये देखिए, हमने पहले रूम टेम्परेचर पे रखा था ना, तो इसकी शाइनिंग देखिए कितनी अच्छी आई है। आप डायरेक्ट इसे फ्रिज में रखते ना तो ऐसी शाइनिंग नहीं आती। तो फ्रेंड्स, आपको ये recipe कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें। और आप भी इस बार ये बाउंटी मोदक बनाएं और बप्पा को चढ़ाएं और बप्पा का आशीर्वाद पाएँ। Thank you.